आज के हमारी इस वीडियो का टोपिक डिफ्रेंस बिट्विन AC ड्राइब एंड DC ड्राइब मतलब की AC ड्राइब और DC ड्राइब में क्या अंतर होता है दोसों आज का यह है कोश्चन इलेक्टिकल के इंट्रीव के नजजरे से काफी जाता इंपोर्ट एट है क्योंकि हम सबी को पता है आज के समय हर इंडस्टि एरिया में हर कमपनी के अंदर मोटर को चलाने के लिए ड्राइब का इस्तमाल क्या जाता है जिसे हम VFD के नाम से जानते है वीरिबल फ्रिक्वेंसी ड्राइब अब दोस्तों यह है जो हमारी मोटर ड्राइब होती है VFD इससे जुड़े हमसे कई बार इंटरू में कोशन पूचे जाता है और साथ ही साथ यह भी कोशन पूच ले जाता है कि आखिरकार AC ड्राइब और DC ड्राइब में क्या अंतर होता है तो आज के इस वीडियो के अंदर सबसे पहले हम यह जान लेंगे कि आखिरी दोनों क्या होते है और उसके बार में हम इन दोनों के बीच के डिफरेंस को भी जान लेंगे तो बिना जादा देरी करें वीडियो को स्टार्ट कर लेता है दोस्तों वीडियो के स्टार्टिक में ही सबसे पहले मैं आपका यह के लिए कर जाता हूं कि आखिरी AC ड्राइव और GC ड्राइव इसका मतलब क्या है और यह क्या है तो दोस्तों इनके नाम से हमें पूरितके से क्लियर हो जाता है यहां पे लिखावा AC ड्राइव इस AC को चलाने वाली ड्राइब और डी सी ड्राइब मतलब डी सी बह 메ंट ने वेर paid the car यहां पाखी लिकिनो एंध्वान्टेज हा हमारा जो मुख्य काम होता हमारी मोटर की ज़।ो करते हैं हम इंगालास को उप्योग भी करते हैं, अब हमने से सभी के सामने एक अग्लास वाल यह आना चाहिए, कि आकिर जो तो दो ट्राइव है, यह किस तरीके से काम करती है, यह कैसे हमारी मोटर की स्पीड को कंड्रोल कर रही होती है, तो दोसरों सबसे पहले हम जान लेते कि आकिर AC मोटर की द्राइव के माध्यम से, तो दोसरों हमारी ड्राइव होती है लिससे हम VFD के नाम से भी जानते, इसके रहे हमारी टीं सरकीट होते है, भी वापत से होई हम हम यह वापत से आहितले है और जो यह बाद में AC निकलता है न हमारा लाश्ट में इस AC से अब हमारी motor को चला लेता है अब दोज़ां next हम बात करें कि अखिर DC drive के अंदर क्या होता है तो simple सी बात है मैं आपको बताया जो दोनों ही drive यह हमारी motor की speed को control करने के लिए यूपयोग मिली जारी है करते हमारे जो armature winding है उसके अदर हमारे जो voltage है उस voltage को कम जाता करके यह फिर हमारे जो field winding है उस field winding है current को कम जाता करके वैसे दोस्तों DC motor की speed को कैसे control क्या जाता है अगर आपके मैंन में इससे जो डाउट था आप मुझे comment box में comment करके बताईगा मैं उसके उपर एक और separate video बना दूँगा तो दोस्ता अभी तक आपको यह सभी पूरिटर के जो clear हो गया कि आखिर AC dive और DC dive क्या होती है और इनको उप्योग का गया जाता है अब हम इसके बार में next इनके difference के उपर बात करती क्या कि इन दोनों में क्या क्या अंतर है लेकिन दोजों इसके पहले हम एक मिनट आज के इस वीडियो के sponsor को धन्यवाद देना चाहेंगे जो की Unacademy educational platform है Unacademy इस वीडियो के माध्यम से सभी student को सूचना देना चाहती है इसके एक मिनट का ads review बेजा है वह हम इस वीडियो के बीच में लगा देते हैं और उसके बाद में हम AC dive औ DC dive में मुख्य अंतर को जान लेंगे Contest for gate till date with the best of the questions by best educators with detailed video solutions from top educators right after each contest Combat live with peers to get real-time rankings and win big Participate in every contest to improve your ratings Challenging contests every fortnight or alternate Sunday, live ranking after every question, big rewards for top rankers, your passion to crack gate deserves this Your hard work towards your dream deserves this Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge, Unacademy Combat, register now So now when you have added Unacademy Combat series, if you want to enroll it in free, you will get this link in the description box And if we talk about this date, it is 16 December 16th at 6 p.m. So now we go to our next topic and talk about AC dive and DC dive in the difference So, first of all, the most important difference is our output value So, after AC dive in the output and DC dive in the output So, this is a simple thing, we all know that AC dive has AC motor, so this output will be AC supply So, when DC drive is DC motor, this output will be DC supply Next, the cost of the cost is the cost, which is the cost of the cost So, our AC drive is the cost of the cost, which is the cost of the cost, which is the cost of the cost of the cost So, the cost of the cost is the cost of the cost of the cost, which is the cost of the cost of the cost So, we all know that AC drive will be DC and DC is the cost of the cost Then, we will have to filter out the cost of the cost of the cost So, here we will have power and control circuit, which is difficult to do So, this is why our AC drive is the most important thing So, in DC drive, there is nothing like this So, after this, the difference between DC and DC We are able to save unlimited actions and do not But, we will have a bit of time here होती ही सबसे पहले छोटी पी और साथ ही साथ हलकी बी कि जब की यह हमारी DC- Above के प्रिक्षा काफ़ जादा बड़ी होती है साइज में और यह हमारी भारी भी होती है क्योंकि हम सभी को पता है इसके लिए सबसे बुरी इक जीज़ा है वह हार्मोनिक क्या है आपके मैं इसे जुड़े सवाल है तो इसके पर मैं अल्डेटी वीडियो बना रहा है वह वीडियो आपको इसी एंड शुरु जाएगा आपको हार्मोनिक पूरी तरगी से क्लियर हो जाएगा लेकिन दोस्त अगर हम DC ड्राइव की बात करे और जबकि हमारी DC drive होती है, ये DC drive हमारे AC drive की मुकाबल्ए high power को consume करते हैं, किसी भी same rating की motor को चलाने के लिए और इसी ज़्यादा chicken क 가णने करना हमारी DC drive को low efficient drive भी बोलते हैं, जबकि AC drive जो होती है, वो हमारी high efficient drive कहलाती है, इसके लगा दोसा आकरी के अंदर एको DC डाइब से जुड़ी ये बात आजाती है कि हमारी जो DC डाइब होती है, हमारी जो DC मोटर होती है इनके maintenance काफी ज़्यादा होते है आज के से हमें हमारी company के अंदर DC मोटर या DC डाइब क्यों नहीं देखने को बिलती तो यहाँ पर जो number one और मुख्य फायदा जो आता है वह होता है हमारी जो DC मोटर होती है वो हमारे high starting torque वाली मोटर होती है तो अगर आप से कभी कोई इंटर्यू में पूछे कि DC मोटर का सबसे जो मुख्य फायदा है वो क्या है तो आप बोसकते हो DC मोटर हमारी high starting torque मोटर होती है लेकिन अगर हम starting torque और harmonic को छोड़के बाकी चीज़ों में comparison करें तो वहाँ पर हमारे AC ड्राइब और AC मोटर ही ज़्यादा efficient नजर आती है तो दोस्तों उमीद है कि आज का यह वीडियो आपको कहीं ना कहीं helpful साबित हुआ हुगा आपको यह वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करें रूब बता है अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के परतियाफ इलेक्रिकल जोड़ता है आप मुझे नीचे